Hello friends, welcome back to Kanak Institute. मैं मनदीप और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप खुद का एक mlm कंपनी जो कि Investment Plan होता है वो कैसे शुरू कर सकते हैं और उनके लिए जो सॉफ्टवेयर होगा वो कैसा होगा, इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, जिससे आपको इस वीडियो में वो सारी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी, जिससे आप खुद की कंपनी अगर स्टार्ट करने का सोच रहे हैं तो आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो देखिए, हमारी कंपनी जो है Kanak Institute या फिर Kanak Technology, ये वीडियो आप जहां पे भी देख रहे हैं, हम लोग आपको सामने बैठाकर भी आपके सॉफ्टवेयर को रेडी कर सकते हैं। यदि आपके पास कोई भी कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट लेकर आइए, चाहे आप ऑनलाइन मुझे दे सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू या फिर कॉलिंग पे समझा सकते हैं, या हमारे पास आप आकर बैठकर बनवा सकते हैं। यदि आप हमारे पास आते हैं तो आपको एक टाइमिंग हम लोग लेंगे जो कि कॉल पे डिस्कस होगा, तो उनके बाद हम लोग बना के आपको दे सकते हैं जैसा भी आपका आइडिया हो। बट इस वीडियो में मैं आपको एक जो पावर बैंक सॉफ्टवेयर होता है उनका मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ, या फिर वो कैसे काम करता है, उसका लेआउट कैसे होता है। तो वीडियो में चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, फिर आगे हम लोग बात।
वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पावर बैंक सॉफ्टवेयर के बारे में, और पावर बैंक सॉफ्टवेयर कह लो या फिर Investment Plan का सॉफ्टवेयर। और इसके अंदर हम लोग यूजर पैनल और एडमिन पैनल को हम लोग टेस्ट करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या फीचर्स मिलता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आते हैं अपने यूजर पैनल पे। तो ये यूजर का पैनल है, इसको लॉगिन करने के लिए यूजर आईडी डालना है सिंपल, इनके बाद पासवर्ड डालना है। यूजर आईडी पासवर्ड डाल के ये लॉगिन हो जाएगा। और ये जो व्यू है ना, मोबाइल में बिल्कुल एप्लीकेशन की तरह दिखेगा, मोबाइल ऐप जैसा होता है उस तरह से। ये देखो, ये मोबाइल ऐप के व्यू में खुल गया। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको दिखेगा प्रोफाइल में आपका नाम, जैसे welcome back आपका नाम रहेगा। इसमें प्रोफाइल सेटिंग है, आप इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपको अपडेशंस के लिए मिल जाएगा पूरा। और नीचे लॉगआउट का बटन है। इसके बाद यहाँ पे जो प्रोफाइल का एक यूजर सेक्शन बना हुआ है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें आप अपने बैंक डिटेल को अपडेट कर पाएंगे। इनके साथ नीचे आते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगा करंट बैलेंस कितना है, इसके बाद रिचार्ज बैलेंस कितना है जिसको फंड बैलेंस बोलते हैं। इसके नीचे रिचार्ज का ऑप्शन है, जब इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक क्यूआर कोड आ जाएगा, नीचे आप यूटीआर नंबर और स्क्रीनशॉट डालो, सबमिट कर दो, तो इससे आपका फंड बैलेंस लोड होगा। और इसको आप अपने से बदल भी सकते हैं। इनके बाद ट्रांसफ़र का बटन है, ट्रांसफ़र इन the sense कि यहाँ से हम मनी ट्रांसफ़र अपने अकाउंट में कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप विड्रॉल वाला ये सेक्शन है। इनके बाद है इसमें सेक्शन प्रोफाइल का, अर्न का, अर्न यानी कि रेफर कर सकते हैं आप इसमें। स्टेटमेंट का जो ये जो सेक्शन है, इसमें आपको पूरा अर्निंग रिपोर्ट दिखेगा कि कौन सा इनकम किधर से आया है और कितना कितना आया है। इनके बाद है आपका यहाँ पे टीम का, बैंक का, रिपोर्ट का और हिस्ट्री का। हिस्ट्री में आपको जो आपने प्लान लिया है उनका डिटेल देगा कि आपने कौन कौन सा प्लान परचेज किया है, वो इधर दिखेगा आपको। और बाय वाले में आपको दिखेगा कि आपकी कंपनी के अंदर कौन कौन से प्लान है। हालांकि ये प्लान आप एडमिन से मैनेज भी कर सकते हैं, तो ये सारा का सारा आपको इधर दिखने वाला है। और ये एप्लीकेशन में भी रहेगा और आपकी वेबसाइट पे भी रहेगा। तो वेबसाइट पे भी रहेगा तो इसको अगर ओपन करेगा तो ऐसा ही दिखेगा जैसा भी दिख रहा है मोबाइल में, बट अगर इसको लैपटॉप वगैरह पे खोलेगा, कंप्यूटर पे, तो ये ऐसा दिखेगा, बड़ा हो गया। अब आते हैं इसके एडमिन पैनल के ऊपर में। तो एडमिन पैनल में आपको एडमिन का यूजर आईडी डालना है, इनके बाद इसका पासवर्ड डालना है, ये लॉगिन हो जाएगा।
जैसे ये लॉगिन होगा, लॉगिन होने के बाद आपको दिखेगा total team, active team, total revenue कितना है, पेंडिंग पे आउट कितना है, टोटल पे आउट कितना है, ये सारा इधर दिखने वाला है। अगर किसी ने फंड के लिए रिक्वेस्ट डाला है रिचार्ज के लिए, वो आपको इधर दिखेगा। सपोज करो ये है, इन्होंने रिचार्ज का रिक्वेस्ट यहाँ से डाल दिया, यूटीआर नंबर कोई भी डाला एंड यहाँ से कोई भी स्क्रीनशॉट डाल दिया। अभी मैं एक एग्जांपल के लिए करके दिखा रहा हूँ। तो मान के चलिए एक कोई भी हम इमेज ले लेते हैं और यहाँ से हम क्या करते हैं, सबमिट कर देते हैं। जैसे इधर से हम रिचार्ज के लिए सबमिट करेंगे एडमिन, अब देखिए इनके ऊपर में भी एक अलर्ट आ गया कि recharge request requested please wait. अब इसमें आएंगे ना तो इसको अब जैसे रिफ्रेश करेंगे एडमिन को, तो यहाँ देखिए वन न्यू फंड रिक्वेस्टेड। अब ये आएगा यहाँ फंड वाले में, डिपॉजिट वाले में, डिपॉजिट रिक्वेस्ट में जाएगा, यानी फंड रिक्वेस्ट में यहाँ पे इसको दिख जाएगा कि ये रिक्वेस्ट आया, यूजर आईडी इतना है, इस डेट में आया, अभी वेरीफाइड नहीं है, ट्रांजैक्शन आईडी ये है। इधर से ये वेरीफाई करके इसको रिचार्ज बैलेंस डाल देगा। इसमें सेटिंग्स का बटन है, इसमें आप प्लान को ऐड कर सकते हैं, कोई भी नया प्लान आपको ऐड करना है इधर से प्लान ऐड कर सकते हैं। इनके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसके अंदर में जो प्लान है उसको डिलीट कर सकते हैं, कोई भी प्लान अगर आपको डिलीट करना है डिलीट कर सकते हैं। इनके साथ आप साइट की इन्फॉर्मेशन को चेंज कर सकते हैं, जैसे इस कंपनी का नाम चेंज करना है, मोबाइल नंबर चेंज करना है, टेलीग्राम, टेलीग्राम का इधर है, ये जो सपोर्ट वाला है ना, इसमें टेलीग्राम का लिंक लगा हुआ है, आप इधर अंदर से एडमिन से चेंज करोगे वहाँ पे चेंज हो जाएगा। कम्युनिटी यानी इन द सेंस कि आप कोई व्हाट्सअप ग्रुप वगैरह लगा सकते हो तो उसका लिंक इधर आपको आएगा, आप यहाँ पे ग्रुप का लिंक डालो, ये अपने आप अपडेट हो जाएगा उधर, ठीक है। नीचे में कॉपीराइट वाला सेक्शन है, कॉपीराइट में भी आप अपने से जो डालोगे यहाँ पे तो वो कॉपीराइट यानी फुटर में दिखना स्टार्ट हो जाएगा। इनके बाद है इसमें फंड, फंड में हम क्या करते हैं, फंड ट्रांसफर करते हैं। इसके बाद है टास्क, टास्क वाला सेक्शन इसमें काम का नहीं है। नोटिस वाले सेक्शन में आप नोटिस जो डालोगे वो दिखेगा यूजर को। फ्रेंचाइजी पैनल का भी जरूरत इसमें है नहीं। आरओई मैनेज का इसमें जरूरत है, क्योंकि जब कोई प्रोडक्ट परचेज करेगा इसमें से तो उसको पर डे इनकम मिलेगा। जैसे ये देखो कि ये प्लान पचास रुपया का है और पर डे दस रुपया मिलेगा, तो ये जो दस रुपया जो इसको पर डे मिलेगा रात के बारह बजे मिलेगा। और ये जो मिलने वाला है वो दो तरीके से मिल सकता है, या तो सर्वर ऑटोमेटिक क्लोज कर दे या फिर आप आरओई जनरेट पे जाके एक बार इसको सबमिट करो। तो ये आपके हैंड में रहता है, आप चाहो संडे को नहीं देना है तो अगर आप संडे को बटन क्लिक नहीं करोगे तो कंपनी के अंदर जितने यूजर रहेंगे किसी को पेमेंट नहीं जाएगा। और यही सर्वर पर रहेगा तो वो ऑटोमेटिक देगा, हर रात में बारह बजे वो क्लोज कर देगा। तो ये बटन क्लिक करना मैनुअल हो गया, वही सर्वर में ऑटोमेटिक कनेक्ट रहेगा तो वहाँ पे क्या होगा कि इनकम खुद ब खुद पर डे वो जनरेट कर देगा जो जनरेट होने का है। और यहाँ पे भी वही है कि आप वन क्लिक में कंपनी के अंदर दस हज़ार लोग क्यों नहीं है, सबका जनरेट हो जाता है। विड्रॉ वाले सेक्शन में क्या मिलेगा, विड्रॉ लिस्ट मिलेगा, किन किन यूजर ने विड्रॉ के लिए लगाया है। इनके बाद नीचे में सेटिंग्स है, जो सेटिंग्स ऑलरेडी हम ऊपर में देख चुके हैं, उसी का एक नीचे में लगा हुआ था।
तो जैसा कि आपने ये पावर बैंक का जो अभी डिजाइन देखा है, अब ये पावर बैंक नहीं है, इसको आरओई प्लान कह सकते हैं या Investment Plan कह सकते हैं। इनको आप चाहो तो डैशबोर्ड के टाइप से बना सकते हैं या फिर एप्लीकेशन के फॉर्मेट में बना सकते हैं। जैसा आपको अच्छा लगे आप वैसा करवा सकते हैं। तो जब आपका कोई प्लान होगा और आपको बनवाना रहेगा तो आप हमें बता सकते हैं कि आपको किस लेआउट में चाहिए, मोबाइल एप्लीकेशन के लेआउट में चाहिए या डैशबोर्ड के लेआउट में चाहिए, जैसा आप कहेंगे हम लोग वैसा करके आपको दे सकते हैं। तो इनसे रिलेटेड अगर कोई भी आपके मन में आइडिया चल रहा है ना तो आप हमें कॉल करिए, कॉल करके इन्फॉर्मेशन लीजिए और अगर आपको सही लगे तो हमारे साथ आप आगे बढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करो, फीडबैक दीजिएगा और हो सके इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा जिनको इस टाइप के कोई भी प्रोजेक्ट या स्टार्टअप का आइडिया माइंड में चल रहा है और उनको डेवलपर चाहिए। तो आप हमारे साथ डायरेक्टली कॉल पे बात कर सकते हैं या फिर मेरे से मिलके भी इन काम को करा सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।